नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है EXAM TAK यूट्यूब चैनल में। ये जो वीडियो है वीकली सीरीज का वीडियो है, जो कि सभी प्रतियोगी परीक्षा SSC, Bank, रेलवे, अन्य जो भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स हैं, वेरी इंपॉर्टेंट है। वीडियो को एंड तक देखना। हम लोग जो है पिछले छः दिनों के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs करेंगे। वैसे हम लोग डेली सुबह छः बजे करते हैं, बट ये जो है क्विक रिवीजन होगा सभी वीडियोज का। एंड मैं आपको बता दूं, सभी छः दिन की पीडीएफ Telegram पर उपलब्ध हो चुकी हैं, सो आप लोग डाउनलोड कर लेना Telegram चैनल से, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। ठीक है, स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले एक जनवरी से लागू हुआ आरसीईपी। इसको मैं अगर बात की जाए इसके बारे में मैंने आपको बताई थी डिटेल्स, बट फिर भी बता दूं फुल फॉर्म एक तो याद रखना, रीजनल कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप। ये क्या है? ये पंद्रह देशों के बीच में हुई है और उन पंद्रह देशों में जो है आपस में ट्रेड जो है ना वो बहुत आसान हो जाएगा। जाहिर सी बात है, यहाँ पर लिखा हुआ है रीजनल कॉम्प्रहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप, आर्थिक सहयोग संगठन है, तो आपको थोड़ा सा इंपॉर्टेंट याद रखना। अब पंद्रह सदस्य हैं कौन सा, आपको याद रखना, दस तो आसियान वाले कंट्रीज हैं। अब आसियान वाले कौन से कंट्रीज है, तो ये मैंने EXAM TAK 2.0 पर जो है एक वीडियो बनाया था इंपॉर्टेंट इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन, उसमें मैंने आपको बताया था आसियान वगैरह। तो दस आसियान वाले हो गए भारत के नॉर्थ ईस्ट वाले, ठीक है। उसके अलावा पांच देश इंपॉर्टेंट याद रखना, दो तो ऑस्ट्रेलिया प्लस न्यूजीलैंड ले लो, उसके अलावा जापान और साउथ कोरिया ये दो गए, और फिर एक हमारे सबके चाचा चाइना, सब में टांग अड़ा देता है, तो चाइना ने यहाँ पर भी घुस गया। तो पंद्रह सदस्य ये हैं आरसीपी, आपको याद रखना एक जनवरी से लागू हो रहा है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं सेकंड क्वेश्चन, हाल ही में जो है किसने सौ दिन तक पढ़िए भारत अभियान शुरू किया है। इंपॉर्टेंट याद रखना, ये मिशन है सौ दिन के लिए पढ़िए भारत अभियान। तो ये जो है अगर बात की जाए शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान जी ने शुरू किया है। अगर बात की दस जनवरी से, I think sorry एक जनवरी से जो है दस अप्रैल तक जो है ये प्रोग्राम चलने वाला है। आपको इंपॉर्टेंट याद रखना। यहाँ पर जो है ना जो कक्षा एक से आठवीं तक के बच्चे हैं वहाँ पर उनमें शिक्षा को किस तरह से और अच्छा किया जा सके, तो इस तरीके से ये जो है पढ़े भारत अभियान आपको याद रखना किसने शुरू किया है और कितने दिन का है, ये थोड़ा सा आपको याद रखना। और कक्षा आठवीं तक है। यहाँ पर जो है अभियान छात्रों के सीखने का जो स्तर है ना, लर्निंग जो कैपेबिलिटी है उसको और इम्प्रूव करने वाला है। नेक्स्ट अगर बात की जाए हाल ही में किस देश के प्रधानमंत्री अब्दुल्ला हमदोक ने इस्तीफा दे दिया। इंपॉर्टेंट इस वीक की ये घटना है। सूडान के जो प्रधानमंत्री थे, अगर बात की जाए सो कॉल्ड प्रधानमंत्री थे, बाकी असली पावर तो यहाँ पर आर्मी के पास में थी। आपको पता होगा अक्टूबर में यहाँ पर सैन्य तख्ता पलट हुआ, उसके बाद अब्दुल्ला हमदोक और आर्मी ने मिलकर जो है एक गठबंधन की सरकार बनाई कि आर्मी भी है, प्रधानमंत्री भी है, तो असली पावर जो है आर्मी के पास थी, इनको बस नाम का बनाया गया था। जनता ने इनका खूब विरोध किया, तब इस्तीफा दे दिया है अब्दुल्ला हमदोक। आपको याद रखना सूडान के प्रधानमंत्री थे। सूडान के बारे में आप लोग जान लीजिए, खार्तूम कैपिटल मिलेगी आपको इसकी। एंड यहाँ पर White Nile and Blue Nile जो आपस में मिलती हैं, ये भी आपको थोड़ा सा पॉइंट याद रखना, नील नदी के किनारे स्थित हैं। एंड सूडानी पाउंड जो है ना ये यहाँ की करेंसी है, तो ये थोड़ा सा याद रखना। मैप में सूडान कहाँ पर मिलेगा आपको मैं अभी बता लेता हूँ, ये सब डिटेल्स मैंने आपको बता दिए। ये है मैप में सूडान, आप लोग देख पाएंगे नॉर्दर्न अफ्रीका में यहाँ पर रेड सी से लगा हुआ है, यहाँ पर लाल सागर है और आसपास में आप लोग देश देख पाएंगे। इजिप्ट, लीबिया, चाड मिलेगा, Central African Republic, South Sudan, Ethiopia और इरिट्रिया, ये देश आपको यहाँ पर मिलेंगे। अड़ोसी पड़ोसी सात देश हैं। आगे बढ़ते हैं, किस शहर में जो है वाटर टैक्सी की शुरुआत हुई है, ये हुई है इन द मुंबई, आपको याद रखना, ठीक है। बॉम्बे में वाटर टैक्सी की शुरुआत रिसेंट में हुई है, आपको याद रखना है। अच्छा, वाटर मेट्रो की शुरुआत कहाँ पर हुई, यानी कि एक तरह से नाव की तरह जो है ना एक एक डिब्बा होगा, ये एज अ मेट्रो काम करेगी, ये कोची में करेगी, आपको याद रखना। सूरत मेट्रो के लिए अभी जर्मनी के साथ भारत सरकार ने सहयोग किया है और इसके अलावा जो है कानपुर मेट्रो रिसेंट में शुरू हुई है। तो ये मेट्रो से संबंधित चार क्वेश्चन याद रखना चारों। नेक्स्ट है, हाल ही में किस शहर में दुनिया की सबसे लंबी मेट्रो हुई है, तो ये आपको याद रखना। शंघाई रिसेंटली जो है इसका एक और मतलब जो है दो नई मेट्रो लाइन के साथ अभी शंघाई में 400 प्लस किलोमीटर की जो है I think सबसे लंबी मेट्रो हो चुकी है यहाँ पर शंघाई में, शायद 400 से और भी अधिक ही है, बट हाँ आपको याद रखना सबसे लंबी शंघाई में है। चाइना में मिले हैं, जहाँ पर शंघाई में अगर बात की जाए तो यहाँ पर मिलेगा आपको एनडीबी न्यू डेवलपमेंट Bank के हेडक्वार्टर्स, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने जो है उत्तर प्रदेश के पनकी से किस राज्य के बीना तक, तो आपको याद रखना क्या रखना है कि पनकी बीना पाइपलाइन, ठीक है, ये इस तरह से याद रखोगे तो आसानी से याद रहेगा। पनकी बीना पाइपलाइन, पनकी यूपी में है और बीना मिलेगा आपको एमपी के सागर डिस्ट्रिक्ट में आई थिंक, ओके। तो वहाँ पर जो है ना बीना में पेट्रोलियम की रिफाइनरी है, तो वहाँ से पाइपलाइन के जरिए जल्दी से जो है पहुँचाने के लिए ये पनकी कानपुर तक जो है ये पाइपलाइन है जिसका उद्घाटन किया है रिसेंट में प्रधानमंत्री जी ने, आपको याद रखना। तो ये मध्य प्रदेश में मिलेगा आपको बीना और उत्तर प्रदेश में मिलेगा पनकी। नेक्स्ट, यहाँ पर ये डिटेल्स मैंने डाल दिए, तीन सौ छप्पन किलोमीटर की लंबी होने वाली है ये पनकी बीना। अच्छा, ये क्वेश्चन मैंने उस दिन पूछा था बट आपसे फिर से पूछ रहा हूँ, अपॉइंटमेंट का क्वेश्चन है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हंड्रेड परसेंट लिख के लीजिए, किसी न किसी एग्जाम में पूछा जाएगा एंड वेरी इंपॉर्टेंट, आसान भी है, हमने काफ़ी दिनों से इसके बारे में चर्चा की है। तो कमेंट बॉक्स में जल्दी से कमेंट कीजिए इनका नाम, ताकि मुझे पता चले कि आप लोग जो है इस पॉइंट तक वीडियो आसानी से देख रहे हैं। अब मैं आपको इसकी पीडीएफ बता लेता हूँ, छः दिन की पीडीएफ एक साथ में टेलीग्राम चैनल पर अपलोड हो चुकी है, आप लोग जाकर डाउनलोड कर लीजिएगा, बिल्कुल कोई प्रॉब्लम नहीं है। पीडीएफ देने में मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं, कई बार मैं जो है आलस कर लेता हूँ, उस कारण पीडीएफ नहीं मिलती है, बट आज आप लोग जाना, छः दिन की पीडीएफ मिल जाएगी एक साथ में, ठीक है। इसके अलावा अगर बात की जाए हमारी जीके ई बुक आज लॉन्च हो रही है, डिस्काउंटेड रेट वगैरह सब कुछ लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, पहला लिंक ये है। और इसके अलावा जो है आज सुबह दस बजे जो है एक और वीडियो आने वाला है, उस बुक को कैसे डाउनलोड करना है और उसमें कौन-कौन से टॉपिक्स होंगे, तो वो वीडियो देख के आप लोग बुक बाय कर सकते हैं।
नेक्स्ट कौन सा क्वेश्चन है? हाल में जो है विक्टर सानेव का निधन हो गया, इंपॉर्टेंट याद रखना। विक्टर सानेव जो ना ये जॉर्जिया के थे एक्चुअल में, हालांकि इनका डेथ अभी ऑस्ट्रेलिया में हुई है और ये यूएसएसआर के लिए इन्होंने नेतृत्व किया था। तीन बार इन्होंने गोल्ड मेडल जीत चुके हैं ओलंपिक में, आपको याद रखना। इनका खेल याद रखना थोड़ा सा जरूर से। अगर बात की ट्रिपल जंप, ये ट्रिपल जंप जो है खेल याद रखना 1968 मैक्सिको में, 1962 म्यूनिख जर्मनी में और 76 मॉन्ट्रियल कनाडा में तीन लगातार ओलंपिक्स में गोल्ड मेडल जीते हैं। और 1980 जो मॉस्को में हुआ था वहाँ पर सिल्वर जीता है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। उस समय यूएसएसआर एक ही था, आपको पता होगा, तो यूएसएसआर की तरफ से खेलते थे। उसके बाद जब ये अलग हुआ तो ये जॉर्जिया से थे, ठीक है, आपको याद रखना दोनों ही नाम। और विक्टर सानेव का नाम याद रखना। कौन सा खेल है? ट्रिपल जंप, ये जरूर से पूछा जाएगा क्वेश्चन। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। हाल ही में जल शक्ति मंत्रालय की नई सचिव कौन अपॉइंट हुई है? तो विनी महाजन जो पंजाब की पहली महिला मुख्य सचिव थी वो अभी जो है जल शक्ति मंत्रालय की सेक्रेटरी बनी है। गजेंद्र सिंह शेखावत साहब जो है ये जल शक्ति मंत्री हैं। दुर्गा प्रसाद मिश्रा यूपी के चीफ सेक्रेटरी बने रिसेंट में, और संजीव कौशल जो है ये हरियाणा के चीफ सेक्रेटरी बने हैं। चारों नाम आपको याद रखने हैं। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। हाल ही में ओएनजीसी की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है? तो ओएनजीसी की पहली महिला अध्यक्ष, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, अपॉइंटमेंट वाला पूछा जाएगा, अलका मित्तल बनी है ओएनजीसी की पहली महिला अध्यक्ष, ठीक है। ONGC oil and natural gas corporation of India, very important है, ये क्वेश्चंस यहाँ से पूछे जाते हैं आमतौर पर। क्वेश्चन हेडक्वार्टर्स मिलेगा न्यू दिल्ली में 1956 में। स्टेट ओन्ड सबसे बड़ी पेट्रोलियम कंपनीज में से ये आती हैं ओएनजीसी, और जिसकी अभी पहली महिला अध्यक्ष बन चुके हैं अलका मित्तल। सोमा मंडल आपको याद रखना steel authority of India limited की अध्यक्ष हैं अभी। और निशी वासुदेव, इनका नाम वैसे याद रखने की जरूरत नहीं है, Hindustan petroleum corporation limited HPCL की ये जो है 2015 के आसपास वो अध्यक्ष बनी थी। पहली बार किसी भी पेट्रोलियम कंपनी की ये महिला थी, बट अभी याद नहीं रखना है तो कोई प्रॉब्लम नहीं, ठीक है। आपको ये दो नाम याद रखना, सोमा मंडल, अलका मित्तल। अलका मित्तल तो वेरी इंपॉर्टेंट नाम है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। विश्व ब्रेल दिवस, वर्ल्ड ब्रेल डे जो है ये कब मनाया जाता है? तीन जनवरी को मनाया जाता है, आई थिंक चार जनवरी को, ठीक है, चार जनवरी को मनाया जाता है। वेरी इंपॉर्टेंट है ये भी। चार जनवरी 1809 को जो है लुई ब्रेल का जन्म हुआ था, ठीक है। लुई ब्रेल कौन है? जिन्होंने ब्रेल लिपि की आविष्कार किया था। ब्रेल लिपि क्या है? जो आंखों से नहीं देख सकता ना, वो हाथों के इशारे से पढ़ सकते हैं किसी भी टेक्स्ट को, तो इसीलिए ये है ब्रेल लिपि जिसको जो है लुई ब्रेल ने घोषणा की थी, इसीलिए इनकी जयंती पर, मतलब जन्म हुआ था चार जनवरी को, तो विश्व ब्रेल दिवस मनाया जाता है। ये भी आपको थोड़ा सा याद रखना इंपॉर्टेंट डे वाला क्वेश्चन है। नेक्स्ट अगर बात की हाल ही में, ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऑप्शन नहीं है इसका मतलब ये नहीं कि क्वेश्चन ऐसा ही है, क्वेश्चन इज वेरी इंपॉर्टेंट. तीन trillion dollar, three trillion dollar का आंकड़ा पार करने वाली पहली कंपनी कौन सी बनी है? ऑलमोस्ट इंडिया का आज के टाइम पे जीडीपी इतनी ही है, तीन पॉइंट वन I think तीन ट्रिलियन डॉलर है। तो लगभग इंडिया की पूरी जीडीपी के बराबर आज एप्पल कंपनी है। ये आप लोग मान के चलिए इसकी कितना बड़ा ह्यूज कैपिटल मार्केट है पूरा का पूरा। एप्पल तीन ट्रिलियन डॉलर बनने वाली पहली कंपनी बन चुकी है। सो वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये पूछा जाएगा क्वेश्चन। इसके बारे में कुछ और डिटेल दूं तो एप्पल की शुरुआत हुई थी 1976 कैलिफोर्निया से और वर्तमान में टिम कुक जो है ये एप्पल के सीईओ हैं। यहाँ पर मैं डेटा दे दूँ तो सबसे ऊपर मिलेगी आपको यहाँ पर एप्पल तीन ट्रिलियन, फिर 2.5 ट्रिलियन डॉलर पे बैठी है माइक्रोसॉफ्ट सत्य नडेला वाली, वो भी थोड़ा सा याद रखना, ठीक है। और यहाँ पर जो है 2020 की स्टार्टिंग में इन्होंने जो है एप्पल ने दो ट्रिलियन डॉलर का आंकड़ा पार किया था और अभी जो है तीन ट्रिलियन डॉलर का भी आंकड़ा पार कर लिया है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। EXAM TAK 2.0 Channel अगर आप लोग नहीं जानते तो सुन लीजिए। Topic wise GK, subject wise GK, short GK trick in detail video, topic wise current affairs सब कुछ यहाँ पर मिलेगा। तो कमेंट बॉक्स में, सॉरी नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, जरूर से इस चैनल को चेकआउट कर लेना। इस वीडियो को देखने के बाद वेरी इंपॉर्टेंट चैनल है आप सभी के लिए, SSC, रेलवे वगैरह के लिए, स्टूडेंट के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट चैनल है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। हाल ही में Kalpana Chawla space research centre की शुरुआत कहाँ पर हुई है? चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी में हुई है। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने इसकी शुरुआत की है। तो याद रखना Kalpana Chawla space research centre ये in the Chandigarh university start हुई है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। किस देश के मोहम्मद हाफिज़ ने संन्यास ले लिया है? पाकिस्तान के ऑलराउंडर थे और मोहम्मद हाफिज़ 41 की एज में इन्होंने अभी संन्यास लेने की घोषणा की है। इंपॉर्टेंट याद रखना पाकिस्तान के बारे में, ठीक है, बस यही याद रखना और क्या। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि कुछ क्वेश्चन में आप लोग कुछ भी नहीं समझा पा रहे हो, तो समझा नहीं पा रहे हो ये अलग बात है। हम लोग जो है डेली सुबह छः बजे Current Affairs करते हैं, जिनको भी देखना है ज़रूर से देखिए। ये वीकली रिवीजन है, यहाँ पर आपको रिवीजन के तौर पर ही देखना है क्योंकि बच्चे रोज़ वही बात सुनते हैं तो फिर अच्छी नहीं लगती। अब मैं पाकिस्तान के पीएम बताऊँ, राजधानी बताऊँ, ये सब अच्छी थोड़ी ना, क्योंकि ये सबको पता है। और वैसे हम लोग डेली Current Affairs में ये भी करवाते हैं, तो जिनको बेसिक से सीखना है वैसे डेली सुबह छः बजे ज़रूर देखिए वीडियो। तो इंडियन नौसेना, भारतीय नौसेना की मेजबानी में एक बहुपक्षीय अभ्यास जो है मिलन 2022, ये कहाँ पर? विशाखापट्टनम में किया गया। लगभग 46 कंट्रीज यहाँ पर पार्टिसिपेट कर रही हैं, तो काफ़ी ज़्यादा कंट्रीज हैं। नाम याद रखना, बहुपक्षीय अभ्यास मिलन 2022, ठीक है। 1995 से इसकी शुरुआत हुई है और I think हर दूसरे साल ये जो है युद्धाभ्यास होता है, बिल्कुल हर दूसरे साल इसका आयोजन हो रहा है। इस बार विशाखापट्टनम में आयोजित हो रहा है। अब नेक्स्ट अगर बात की जाए, हाल ही में जो है अनाथों की माँ कहलाने वाली सिंधु ताई सपकाल की डेथ हो गई है। इंपॉर्टेंट याद रखना, 2021 में इनको मिल चुका है पद्मश्री अवार्ड, ठीक है। तो 2021 पद्मश्री अवार्ड मिल चुका है। महाराष्ट्र सरकार द्वारा 2010 में अहिल्याबाई होलकर अवार्ड भी मिल चुका है। दोनों अवार्ड मिल चुका है सिंधु ताई सपकाल को और इनकी रिसेंट में डेथ हो गई है। ये जो है इन्होंने काफ़ी सारे अनाथ बच्चों को गोद लिया हुआ था और एक तरह से एनजीओ की तरह ये वर्क कर रही थी, तो काफ़ी अच्छा वर्क कर रही थी। ये आपको इनके बारे में याद रखना है। कहाँ से थी? पुणे महाराष्ट्र से थी, वो भी याद रखना। सिंधु ताई सपकाल नाम याद रख लो। इनका क्षेत्र कौन सा था? समाज सेवा था, ठीक है। तो क्षेत्र ही पूछते हैं अधिकतर एग्जाम में कि इनका संबंध जो है किस क्षेत्र से था? तो समाज सेवा करती थी एक तरह से। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने किस एयरपोर्ट के नए टर्मिनल का उद्घाटन किया है? ये क्या है? सरदार वीर विक्रम हवाई अड्डा, सॉरी सरदार नहीं है, महाराजा वीर विक्रम हवाई अड्डा, ठीक है। ये मिलेगा in the capital of Tripura Agartala में, ठीक है, नियरेस्ट बांग्लादेश बॉर्डर के पास में जस्ट है ये अगरतला एयरपोर्ट। याद रखना नाम महाराजा वीर विक्रम हवाई अड्डा, ठीक है। महाराजा वीर करके जो आप लोग जो है राजस्थान में कुछ मत कर लेना, ये अगरतला त्रिपुरा में एयरपोर्ट मिलेगा। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। वैसे एयरपोर्ट्स वगैरह ये सब टॉपिक जो है ना जीके ई बुक में दिए गए हैं, जो आज आपको लॉन्च हो जाएगी। उसके बाद इन सभी टॉपिक पे वीडियो आपको 2.0 चैनल पे मिल जाएगी। लाल बहादुर शास्त्री एयरपोर्ट कहाँ पर मिलेगा? यह है in the Varanasi UP. Jewar airport अभी बन रहा है, आपको पता होगा यूपी का पांचवा इंटरनेशनल एयरपोर्ट। यूपी में कितने एयरपोर्ट हैं? पाँच इंटरनेशनल एयरपोर्ट है, वो आपको याद रखना। अभी पांचों चालू नहीं हुए। एक तो ये याद रखना वाराणसी का लाल बहादुर शास्त्री, फिर लखनऊ का चौधरी चरण सिंह इंटरनेशनल एयरपोर्ट। अभी तीन अभी बन रहे, जिसमें एक तो बन चुका है कुशीनगर एयरपोर्ट, ये जो है आपको याद रखना है उत्तर प्रदेश में। फिर अयोध्या में एक और नया इंटरनेशनल एयरपोर्ट बनने वाला है और ये जेवर में भी बनने वाला है, तो ये सभी के सभी याद रखना। सरदार पटेल एयरपोर्ट आपको कहाँ पर मिलेगा? अहमदाबाद में। ये आप लोग मैप देख पाएंगे, ये है त्रिपुरा तीन ओर से बांग्लादेश से घिरा हुआ। जैसे हम लोग डेली Current Affairs में हम लोग इसके बारे में डिटेल से डिस्कस करते हैं मैप वगैरह। हाल ही में किस राज्य का जो गंजम जिला है, डिस्ट्रिक्ट याद रखना, गंजम डिस्ट्रिक्ट किस राज्य का जिसने बाल विवाह मुक्त घोषित हो चुका है, उड़ीसा का है ये, आपको नाम याद रखना, ठीक है। उड़ीसा का गंजम डिस्ट्रिक्ट बाल विवाह मुक्त हो चुका है। नेक्स्ट है एस एच शर्मा का निधन हो गया। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, संबंध पूछा जाएगा किससे संबंधित थे, तो ये थे अगर बात की रक्षा से संबंधित, ठीक है। रक्षा मतलब कि Indian army navy air force, तो ये भारतीय नौसेना के वरिष्ठ अधिकारी थे, वाइस एडमिरल थे, ठीक है। इनकी रैंक देख के आप लोग पता चला सकोगे कि वाइस एडमिरल थे। 1971 वॉर में जो है ना इन्होंने ईस्टर्न, अ, जो हमारा कमांड थी ना नेवी की, वहाँ पर इन्होंने बहुत ही अहम रोल निभाया था, तो इनका नाम आपको याद रखना। पूर्वी बेड़े के फ्लैग ऑफिसर कमांडिंग थे इन द 1971 वॉर। तो एच एस शर्मा याद रखना उड़ीसा से थे और अभी इनकी डेथ हो गई है। नेक्स्ट अगर बात की हाल ही में कहाँ पर लोसर महोत्सव मनाया गया? लोसर महोत्सव लद्दाख में मनाया जाता है तिब्बती बौद्ध लोगों के द्वारा, ठीक है, ये भी याद रखना, तिब्बती बौद्ध जो धर्म के लोग हैं वो मनाते हैं इसको एज अ न्यू ईयर। तो याद रखना आपको लद्दाख में लोसर महोत्सव मनाया जाता है, तिब्बती लोगों द्वारा मनाया जाता है। नेक्स्ट है फोटो पत्रकारिता श्रेणी में किसी रामनाथ गोयनका अवार्ड मिला है, तो ये मिला है जीशान ए लतीफ़। जीशान ए लतीफ़ को जो है ये अवार्ड दिया गया है, इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। इन दो का नाम भी याद रखना। वैसे मैं रिवीजन इसके लिए करवा रहा हूँ, Current Affairs का जितना रिवीजन करोगे उतना अच्छे से आपको याद रहेगा। प्रेम शंकर झा को लाइफ टाइम अचीवमेंट याद रखना। और दानिश सिद्दीकी जिनकी हत्या तालिबानी ने कर दी थी इन द जुलाई 2021, ये भी क्वेश्चन पूछा जाएगा किस पत्रकार की हत्या कर दी, तो दानिश सिद्दीकी की कर दी थी। इनको जो है जर्नलिस्ट ऑफ द ईयर 2021 घोषित किया है। ये दोनों अवार्ड जो है ना ये किसने दी थे?
of the Mumbai press club. Mumbai press club द्वारा अवार्ड दिए गए। किसने दिए अवार्ड? तो हमारे chief justice of India N V Ramana साहब ने दिए। तो ये दोनों अवार्ड वेरी इंपॉर्टेंट है और इनका नाम याद रखना, जीशान लतीफ़ फोटो पत्रकारिता के लिए इनको रामनाथ गोयनका अवार्ड मिला है। नेक्स्ट है, दिसंबर 2021 में भारत का निर्यात कितने अरब डॉलर रहा है? तो ये thirty seven point two nine रहा, हाईएस्ट एवर, किसी भी मंथ में सबसे ऊंचा रहा है। तो याद रखना thirty seven point two nine billion dollar रहा है। ओके, नेक्स्ट अगर बात की हाल ही में किस देश में नए कोरोना वायरस का वेरिएंट आया, I H U कह सकते हैं, या फिर इसका पूरा कंप्लीट अगर बताऊं कोड नेम कहे एक तरह से तो B one six four zero two, ये फ्रांस में अभी वैज्ञानिकों ने खोजा है इसको, I H you short में आप लोग कह लीजिए, नया कोरोना वायरस वेरिएंट है। ओमिक्रॉन कहाँ से खोजा गया था? स्टार्टिंग में साउथ अफ्रीका से, और अभी तो भाई साहब गली गली में मिल रहा है ओमिक्रॉन। अब है सात जनवरी के Current Affairs इंपॉर्टेंट। बारह से सोलह जनवरी तक पच्चीसवां राष्ट्रीय युवा महोत्सव जो है कहाँ पर आयोजित किया जाएगा? ये किया जाएगा अगर बात करें पुडुचेरी में, आपको याद रखना, ठीक है। तो पुडुचेरी में ये राष्ट्रीय युवा महोत्सव आयोजित किया जाएगा। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। ओके, एंड ये आपको पता होगा स्वामी विवेकानंद जी की जयंती पर मनाते हैं बारह जनवरी को राष्ट्रीय युवा दिवस, उसी का एक फंक्शन की तरफ पर हिस्सा है और यहाँ पर प्रधानमंत्री जी खुद हिस्सा लेने वाले हैं। ये भी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हरप्रीत चंडी जो ना अकेले साउथ पोल पर पहुंचने वाली पहली अश्वेत महिला बन चुकी है बिना किसी की हेल्प लिए, ठीक है, अकेली पहुंची है। एक्चुअल में यूके की है लेकिन भारतीय मूल की है। यूके की सेना में जो है फिजियोथेरेपिस्ट है, यानी कि मेडिकल विंग में है यूके की आर्मी में, और इनको पोलर प्रीत के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि ये पोलर यानी कि साउथ पोल वगैरह यहाँ पर घूमती रहती है। तो थोड़ा सा याद रखना, उपरोक्त सभी हैं क्योंकि भारतीय मूल के हैं इसीलिए ज़्यादा याद रखना, लेकिन कहाँ पर हैं? यूके की हैं। अब नेक्स्ट आगे हैं, भारत का पहला पेपरलेस कोर्ट जो है कौन सा हाईकोर्ट बना है? ये केरला हाईकोर्ट बना है। रिसेंट में जो है एक जनवरी को इसका उद्घाटन किया है एच वाई चंद्रचूड़ ने, डी वाई चंद्रचूड़ ने, जो कि सुप्रीम कोर्ट के जज है हमारे, उन्होंने जो है केरला हाईकोर्ट को डिजिटल तरीके से पेश करने का शुरुआत किया है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, हाल में राष्ट्रीय स्वच्छ गंगा मिशन के नए महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया है? तो ये किया गया अगर बात करें जी अशोक कुमार को, आपको याद रखना, जल शक्ति मंत्रालय के अंडर में ही आता है राष्ट्रीय स्वच्छ गंगा मिशन, आपको याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट ये मैंने आपको बता दिया, पीडीएफ में डाल दिया, पीडीएफ आपको मिल जाएगी Telegram पे। Telegram पे आज से क्विज भी स्टार्ट हो रही है, नहीं कल से क्विज स्टार्ट हो रही है जो कि रेगुलरली चलेगी। एलपीजी सक्षम और धूम्रपान मुक्त राज्य कौन सा बना है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये बना हिमाचल प्रदेश जो कि फर्स्ट स्टेट बनने वाला है, आपको याद रखना, ठीक है। पहला राज्य जो कि एलपीजी सक्षम और धूम्रपान मुक्त राज्य बन रहा है। ये आप लोग इसके बारे में और कुछ डिटेल्स देख पाओगे। और ये मैंने आपको बता दिया, 2.0 चैनल जरूर सब्सक्राइब करना अगर आप लोगों ने नहीं किया है। अगर सीरियसली एग्जाम में कुछ अच्छा स्कोर करना चाहते हो, क्योंकि कम वीडियोज में आपको काफ़ी अच्छा नॉलेज मिलेगा। नेशनल साइंस डे कब मनाया जाता है? 28 फरवरी को मनाया जाता है। अब क्यों पढ़ा रहा हूँ? क्योंकि इसकी थीम लॉन्च कर दी गई अभी से। और इसकी थीम अगर बात की जाए क्या है, सतत भविष्य के लिए विज्ञान और प्रौद्योगिकी में एकीकृत दृष्टिकोण, ये इसकी थीम रहने वाली है।
1928 में की थी इसकी खोज। अगर बात की जाए किसने, सीवी रमन ने रमन इफेक्ट की। 1930 में इनको नोबेल मिला था। 1954 में सीवी रमन साहब को भारत रत्न मिला था और 1987 से जो है हर साल ये मनाया जाता है। अगर, अगर बात की राष्ट्रीय विज्ञान दिवस, आप लोग सोच रहे होंगे इतने साल कैसे याद रहेंगे। एक सीक्वेंस वाइज सीक्वेंस मेंटेन रखो, डेली आप लोग अपडेट रहो, डेली Current Affairs देखोगे तो नहीं भूलोगे। उस दिन देख लिया, अब सात दिन बाद फिर से देख रहे हो तो ऑटोमेटिक याद रहेगा। 28 में रमन इफेक्ट, फिर दो साल बाद नोबेल मिला। भारत रत्न पुरस्कारों की शुरुआत ही 54 में ही हुई थी, उससे पहले कैसे मिल सकता है, तो 54 में हुई। उसके बाद 1987 से ये डे भी मनाना शुरू हो गए। आगे बढ़ते हैं, January 2022 में यूएनएससी की जो एंटी टेररिज्म कमेटी है वहाँ की अध्यक्षता भारत कर रहा है। आपको याद रखना इस महीने में यूएनएससी में अलग अलग कमेटीज होती हैं, तो जो आतंकवादी रोधी कमेटी है उसकी अध्यक्षता जनवरी माह के लिए भारत कर रहा है। आपको पता होगा भारत दो साल के लिए यूएनएससी का मेंबर है। नेक्स्ट अभी 102वां मेंबर कौन सा बनाए of the international solar alliance, ये बनाए एंटीगुआ एंड बरबूडा, दोनों वेस्ट इंडीज जो आइलैंड्स हैं वहाँ पर स्थित हैं ये दोनों कंट्री, मतलब एक ही कंट्री इसका नाम है एंटीगुआ एंड बरबूडा, आपको याद रखना है। 102वां सदस्य। 101वां सदस्य कौन सा बना था, 101वां बना था द यूएसए, याद रखना वेरी इंपॉर्टेंट। इजराइल भी रिसेंट में बना था, काफ़ी सारे देश बने, इटली बना था एंड ये सब। 102 देश बन चुके हैं, लेकिन 81 ने फुल टाइम जो है इस पर जो है अगर बात की जाए तो रेटिफाई कर दिया, मतलब 81 कंट्रीज ने कि हाँ वो तो फुल टाइम मेंबर है, बाकी ये 102 भी जल्दी कर लेंगे मेंबर। आपको याद रखना डॉक्टर अजय माथुर जो है आईएसए के हेड हैं अभी प्रेजेंट हमें गुरुग्राम में हेडक्वार्टर्स मिलेगा। फुल फॉर्म याद रखना इंटरनेशनल सोलर अलायंस। अब नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, 8 जनवरी के सभी आई थिंक 9 जनवरी के हैं ये, ओके। तो जो भी 8 जनवरी के क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश में सुप्रीम कोर्ट में पहली महिला न्यायाधीश आयशा मलिक नियुक्त हुई है? ये पाकिस्तान में हुई है, इंपॉर्टेंट याद रखना। पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट में जो है पहली महिला जज बनी है Ayesha Malik. It is very important question. Next आगे बढ़ते हैं, ओडीएफ प्लस राज्यों की जो सूची है वहाँ पर कौन सा स्टेट टॉप पर है? तो ओडीएफ प्लस वाले जो अगर बात करें तेलंगाना टॉप पे है। तेलंगाना में जो जितने गांव ओडीएफ फ्री हुए थे, मतलब जो गांव ओडीएफ घोषित हुए थे ना, उनमें 96% गांव जो है ओडीएफ प्लस कैटेगरी में भी बन चुके हैं, यानी कि अब वहाँ पर वेस्टेज मैनेजमेंट जो है काफ़ी अच्छे से हो रहा है। नेक्स्ट है, हाल ही में किस टेलीकॉम कंपनी ने यूपीआई ऑटो पे के लिए एनपीसीआई के साथ समझौता किया है? ये क्या है भाई साहब, जियो ने आपकी जेब काटने के लिए महीने का बैलेंस खत्म होगा तो यूपीआई जो है ऑटोमेटिक आपके खाते में पेमेंट काट लेगी और आपके रिचार्ज कर लेगी जो भी आपने सेलेक्ट किया हुआ होगा, ठीक है। जो इसमें सेलेक्ट करेगा उसके ऑटोमेटिक होगा, सबके ऑटोमेटिक नहीं होगा। बट आपको थोड़ा सा एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये क्वेश्चन बैंकिंग वगैरह एग्जाम में ज़्यादा पूछा जाने का चांसेस हैं। एनपीसीआई के बारे में आपको याद होनी चाहिए, national payment corporation of India, full form फिर से सुन लीजिए, national payment corporation of India 2008 में होती है स्थापना, मुंबई में मिलेगा हेडक्वार्टर्स, आरबीआई का ही एक पार्ट है। और जियो यूजर जो है पाँच हज़ार रुपये तक की ऑटोमेटिक अपना रिचार्ज कर पाएंगे। नेक्स्ट है Pratap Singh Rane, very important personality, काफ़ी सारी पर्सनैलिटीज की हमने चर्चा की है जिनकी डेथ हो गई है या फिर कुछ इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट हुई है।
प्रताप सिंह राणे को जो है गोवा में आजीवन कैबिनेट का दर्जा दिया गया है। प्रताप सिंह राणे अगर बात करें सोलह वर्ष तक, यानी कि हाईएस्ट टाइम तक जो है, सबसे लॉन्गेस्ट टाइम तक जो है गोवा के चीफ मिनिस्टर रहे थे। ग्यारह बार गोवा के एमएलए रह चुके हैं भाई साहब, ग्यारह इंटू पाँच पचपन साल तो इनको जो है गोवा की विधानसभा में हो चुका है, देख लीजिए। और गोवा विधानसभा के स्पीकर भी रह चुके हैं, चालीस सीटें हैं गोवा में, जिनमें एक सीट तो ये लेके बैठे हैं पिछले पचपन सालों से। तो देख लो अब इनको आजीवन कैबिनेट का दर्जा मिल चुका है। So it is very important, Congress के वरिष्ठ नेता हैं और इनका नाम थोड़ा सा याद रखना इंपॉर्टेंट है वैसे, जोक सपाट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगर बात किया पाँच वर्षों के लिए, अगले पाँच वर्षों के लिए जो छात्र स्टार्टअप और नवाचार नीति, इनोवेशन नीति जो है, ये किसने लॉन्च की है? ये गुजरात सरकार ने लॉन्च किया है, भूपेंद्र पटेल सरकार ने। It is very important, innovation and entrepreneurship को बढ़ावा देने के लिए ये किया जा रहा है। नेक्स्ट है, हाल ही में कहाँ पर जो है छह देशों का सी ड्रैगन बहुराष्ट्रीय युद्धाभ्यास आयोजित हो रहा है? ये हो रहा है गुआम यूएसए में। गुआम यूएसए के आइलैंड्स हैं इन द पैसिफिक ओशियन, ठीक है, वहाँ पर यह आयोजित हो रहा है छह देशों के बीच में। यहाँ पर आपको यूएस मिलेगा, कनाडा मिलेगा, ऑस्ट्रेलिया मिलेगा, जापान मिलेगा, साउथ कोरिया मिलेगा और इंडिया खुद मिलेगा, ठीक है। तो ये छह देश हैं जो अभी एक्सरसाइज कर रही है। नाम याद रखना सी ड्रैगन, ठीक है, sea dragon, it is very important. अच्छा, भारत की नौसेना मिलन 2022 कर रही थी ना 46 कंट्रीज के साथ, दोनों अलग अलग हैं, याद रखना। वो कहाँ पर हुआ था? विशाखापट्टनम में। नेक्स्ट है झांग मिंग एससीओ के नए महासचिव बने हैं। झांग मिंग का नाम याद रखना, it is very important personality. वैसे पर्सनालिटी तो क्या है, झांग मिंग है, बट हाँ नाम याद रखना क्योंकि अपने को एग्जाम क्लियर करना है। चाइना का है ये एंड एससीओ, आपको पता होगा SCO is very important organisation, Shanghai corporation organisation. अगर बात की जाए इसमें नौ सदस्य हैं, रिसेंट में जो कौन सा सदस्य ऐड हुआ इससे संबंधित क्वेश्चन पूछा जाएगा, तो इसका क्वेश्चन का आंसर है ईरान। ईरान इसमें नया जुड़ा था, भारत पाकिस्तान 2017 से ही मेंबर है और अगले साल इसका समिट भी भारत में होने वाला है। तो झांग मिंग तीन सालों के लिए अध्यक्ष बन चुके हैं। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, ममता बियॉन्ड 2021, ममता 2021 से भी पीछे, 2021 में जो स्टोरी हुई थी, इस पुस्तक के लेखक कौन है? जयंत घोषाल। बस इतना याद रखना, ज़्यादा मत रखो। इस बुक का नाम है जयंत घोषाल। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, अब कौन सा क्वेश्चन है, हाल ही में Bank ऑफ बड़ौदा के ब्रांड एंडोर्सर किसे नियुक्त किया? शेफाली वर्मा को, ठीक है। शेफाली वर्मा आपको याद रखना, भारतीय महिला क्रिकेटर, इनको Bank ऑफ बड़ौदा ने ब्रांड एंडोर्सर नियुक्त किया है। ये सब डिटेल आपको पीडीएफ में मिल जाएगी। असम राइफल्स के नए आईजी कौन बने, यहाँ पर कंफ्यूजन मत करना, आज के वीडियो में भी मैंने आपको बताया था, कल के वीडियो में भी, और आज फिर से बता रहा हूँ, आईजी हैं ये, अगर बात की ये डीजी नहीं बने, ठीक है। कई सारे लोग यहाँ पर कंफ्यूज करेंगे, इसीलिए मैं बता रहा हूँ फिर से, डीजी का मतलब होता है डायरेक्टर जनरल और महानिदेशक हिंदी में सुन लीजिए, ये अभी प्रदीप चंद्र नैयर साहब हैं जो कि हैं लेफ्टिनेंट जनरल, ठीक है। अभी मेजर जनरल कौन है? विकास लखेरा हैं जो आईजी बने हैं। ये आपको थोड़ा सा डिफरेंस पता होना चाहिए।
असम राइफल्स 1835 स्थापना, शिलोंग में हेडक्वार्टर्स मिलेगा। उत्तर पूर्वी के प्रहरी जो है ये इनका मोटो है। नेक्स्ट है, हाल ही में कहाँ पर आईएनएस हंसा पर जो है राफेल के समुद्री वर्जन का परीक्षण किया है, ये गोवा में किया है, ठीक है सब भाई साहब। आईएनएस हंसा कहाँ पर है, गोवा में है। एंड एक्चुअल में ये क्वेश्चन काफ़ी डिटेल में हमने डिस्कस किया था कल के वीडियो में, इसलिए मैं बोलता हूँ डेली सुबह छः बजे दस पंद्रह मिनट लगते हैं, जरूर देखिए अगर आपको टाइम मिले, अगर आपको यूजफुल लगे वीडियो तो डेली Current Affairs देखिएगा, फिर इसका वीकली में रिवीजन कर लीजिएगा। ये अगर बात की जाए यहाँ पर जो है भारतीय नौसेना कर रही है आईएनएस हंसा पर राफेल का समुद्री वर्जन। ये बुक अगर बात किया आज लॉन्च हो चुकी है, इसके बारे में वीडियो जो है दस बजे सुबह प्रकाशित हो चुका है। अगर आप ये वीडियो बाद में देख रहे हो तो इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, जाइए इस पीडीएफ को खरीद लीजिए। अगर आप SSC रेलवे वगैरह एग्जाम देने वाले हैं, पचास प्लस टॉपिक हैं, सभी एग्जाम के लिए वेरी इंपॉर्टेंट है। लॉन्च हो जाएगी दस January को, हो ही गई है जब तक आप लोग वीडियो देख रहे होंगे। दो हज़ार बाईस का न्यू एडिशन है, it is very important for you, so must buy it. And next है अभिनेता सिडनी का निधन हो गया, सिडनी पोर्टर, ये अमेरिका के थे, आपको याद रखना है। ऑस्कर प्राप्त करने वाले पहले अश्वेत थे। नेक्स्ट है राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय, नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस जो है इसके द्वारा दो हज़ार इक्कीस बाईस में भारत की विकास दर कितनी रहेगी, तो ये रहने वाली है nine point two percent, okay nine point two percent. Next आगे बढ़ते हैं, ये मैंने आपको बता दिया है तो इसमें कोई ऐसी बात नहीं है। नेक्स्ट है हाल ही में तीसरा राष्ट्रीय जल पुरस्कार किस राज्य को दिया गया, उत्तर प्रदेश को दिया गया है। इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, अलग अलग कैटेगरी में दिया गया, 57 प्लस कैटेगरी, बट आपको एक याद रखनी कि बेस्ट स्टेट, स्टेट में उत्तर प्रदेश योगी जी ले गए हैं गजेंद्र सिंह शेखावत से। Next and last question, Kaimur वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ पर स्थित है, जो कि चर्चा में है, ये है इन द बिहार स्टेट, आपको याद रखना, ठीक है, बिहार में है। और ये हो सकता है भारत का फिफ्टी फोर्थ टाइगर रिजर्व, सो ये इसीलिए चर्चा में है, आपको याद रखना है। वैसे हो जाएगा तो हम लोग आपको बता देंगे वीडियो में, so must subscribe it and bell icon को हिट कीजिए और 2.0 चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Telegram को नहीं किया है तो अभी ज्वाइन कर लीजिए। मिलते हैं कल के वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।